हाय फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर विकास और आज हम आपसे बात करेंगे अर्ली साइन ऑफ ऑटिज्म के बारे में। ऑटिज्म एक तरह का न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर होता है जिसमें एक बच्चे का communication के जो स्किल्स होते हैं, जो कि वर्बल और नॉन वर्बल होते हैं, वो डिसोरिएंटेड हो जाते हैं। बच्चे में लैंग्वेज का डेवलपमेंटल डिले होता है, बच्चे का social interaction होता है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पेयर्ड हो जाता है। बच्चे के अंदर एक टिपिकल टाइप के स्टीरियोटाइप बिहेवियर पैटर्न होते हैं जो कि सोसाइटी के नॉर्म्स के हिसाब से एबनॉर्मल होते हैं। ऑटिज्म में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जितना जल्दी आप ऑटिज्म को डायग्नोस करेंगे, बच्चे के प्रोग्नोसिस के लिए, बच्चे के मेंटली आउटकम के लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने देखा है कि कोविड नाइन्टीन के बाद पेरेंट्स कई बार ये कंसर्न लेके आ रहे हैं कि हमारे बच्चे का लैंग्वेज डेवलपमेंट डिले है। क्या वो सिर्फ लैंग्वेज डेवलपमेंट डिले है या बच्चे को कोई बिहेवियर डिसऑर्डर है या बच्चे को कोई न्यूरो डेवलपमेंट डिसऑर्डर है, इसका पता लगना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि जो एक्सप्रेसिव लैंग्वेज डिले होते हैं अधिकतर केसेस में देखा गया है वो टाइम के साथ में अपने आप ही स्पॉन्टेनियसली ठीक हो जाते हैं। बट अगर आपके बच्चे को ऑटिज्म या और कोई तरह का न्यूरो डेवलपमेंट डिसऑर्डर है, बच्चों को आपने अर्ली एज में डायग्नोस नहीं किया, तो ये संभावना है कि विद द टाइम बच्चे के अंदर उतना अच्छा आउटकम नहीं आएगा जो उसकी अर्ली डायग्नोसिस से आ सकता है। तो आज हम आपके साथ में शेयर करेंगे कि कुछ क्या अर्ली साइन है जो ऑटिज्म के बच्चों के अंदर आपको मिल सकते हैं जो कि सामान्य बच्चों के अंदर नहीं मिलते हैं। फर्स्ट थिंग जो होती है ह्यूमन टू ह्यूमन इंटरेक्शन, मतलब एक इंसान दूसरे इंसान से किस ढंग से कम्युनिकेट करता है, ये एक सबसे महत्वपूर्ण माइलस्टोन होता है अगर हम सोशल और बिहेवियर डेवलपमेंट के अंदर ह्यूमंस के अंदर देखें। जब बच्चा दो से तीन महीने का होता है तो बच्चे का एक आई टू आई कॉन्टैक्ट होता है। वो आई टू आई कॉन्टैक्ट जब बच्चे का अपनी पेरेंट्स के साथ में होता है तो वो बच्चा मदर के फेस को, मदर के एक्सप्रेशन को रिकॉग्नाइज करने की कोशिश करता है। दो से तीन महीने के बच्चे के अंदर जब eye to eye contact develop होता है, एक सबसे बड़ा माइलस्टोन होता है जिससे आप ये पता कर सकते हैं कि बच्चे के अंदर आगे चल के ऑटिज्म होने की संभावना है क्या नहीं है। तो आई टू आई कॉन्टैक्ट अगर एक छः से नौ महीने के बच्चे के अंदर अपने पेरेंट्स के लिए आई टू आई कॉन्टैक्ट नहीं है, बच्चा किसी चीज़ के ऊपर फोकस नहीं कर रहा है, बच्चा ह्यूमन फेस को रिकॉग्नाइज नहीं कर रहा है, तो उसका मतलब ये है कि बच्चे के अंदर आई कॉन्टैक्ट पुअर है। इस तरह के बच्चों में देखा गया है कि अगर कोई चीज़ मूवेबल है, मान लीजिए कोई चीज़ यहाँ से यहाँ तक मूव कर रही है तो बच्चे उसको फॉलो करेंगे। कोई चीज़ फिक्सेशन है तो बच्चे उसको फॉलो करेंगे। यानी कि आप देखेंगे कि बच्चा लेटा हुआ है तो कमरे के अंदर आ, बच्चा लाइट सोर्स के ऊपर एक फोकस करके लगा रहेगा, कोई चीज़ मूव करे तो बच्चा उसके ऊपर देखे। तो बच्चे जो इस तरह के होते हैं ऑटिज्म वाले, वो फेस को रिकॉग्नाइज करने के बजाय किसी तरह के फिक्स पैटर्न है, किसी तरह की फिक्स मूवमेंट है, किसी तरह की जो लाइट सोर्स है उसको ऊपर आई कॉन्टैक्ट करना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो एक जो महत्वपूर्ण चीज़ इसके अंदर यह है कि ह्यूमन फेस के प्रति आई टू आई कॉन्टैक्ट है वो ज़्यादा वैल्यूबल है। सेकंड थिंग है, फेस को रिकॉग्नाइज करने के बाद हमने देखा कि बच्चों के अंदर एक माइलस्टोन स्टार्ट होता है जिसको बोलते हैं सोशल स्माइलिंग। बच्चा जब मदर उसके साथ बातचीत कर रही होती है तो उसके अंदर कॉन्टैक्ट के अंदर बच्चा भी जब मदर हंसती है तो बच्चा उसको देख के हंसता है। यूजुअली बच्चों के अंदर माइलस्टोन काफ़ी जल्दी डेवलप हो जाता है।
तो बच्चा आपके देख के, फेस को देख के रिकॉग्नाइज कर रहा है कि नहीं कर रहा है, फेशियल रिकॉग्निशन है क्या नहीं है। जब बच्चे की मदर आती तो बच्चा अपने फेशियल एक्सप्रेशन दे रहा है कि नहीं दे रहा है, बच्चा सोशल स्माइलिंग दे रहा है कि नहीं दे रहा है, बच्चे को जब आप आवाज़ लगाते हैं तो बच्चा अपनी फेस को मूव कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ये कुछ ऐसे अर्ली क्लू है जिससे आप रिस्पॉन्स कर सकते हैं कि बच्चे को इस तरह का कोई डिसऑर्डर है क्या नहीं है। ऑटिज्म के बच्चों में देखा गया क्या है कि उनके अंदर आई टू आई कॉन्टैक्ट काफ़ी पुअर होता है या ना के बराबर होता है। उनका आई कॉन्टैक्ट प्रेफरेंस रहता है कि वो जो सब्जेक्टिव चीज़ें जो होती है, यानी कि घर में कोई खिलौने पड़े हैं या घर में कोई पैटर्न है, घर में कोई लाइटिंग है, घर में फ़ैन चल रहा है, उसके ज़्यादा फोकस करेंगे बनस्पत ह्यूमन फेसेस के। सेकंड थिंग जो होती है, जैसे कि हमने आपको पहले ही बताया, सोशल स्माइलिंग, इंसान का इंसान को देख के, एक ह्यूमन का ह्यूमन को देख के एक फेशियल एक्सप्रेशन देना कि वो किस ढंग से रिस्पॉन्स कर रहा है, वो किस ढंग से आपके फेस को रीड कर रहा है। बच्चा जब अपनी माँ को देखता है तो फेशियल उसका एक्सप्रेशन हैप्पीनेस का, जॉय का होता है। ये एक ऐसा क्लू है जिससे आप पता कर सकते हैं कि बच्चा जो आपके जो इमोशंस है उसको ग्रैब कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, क्योंकि ऑटिज्म के अंदर इशू यही आता है, बच्चे फेशियल एक्सप्रेशन को समझ ही नहीं पाते हैं। तो अगर बच्चे के अंदर सोशल इंटरेक्शन है, बच्चा आपके फेस को देख के सोशल स्माइलिंग कर रहा है, तो ये एक पॉजिटिव साइन है कि बच्चे के अंदर इस तरह के डिसऑर्डर के चांसेस नहीं है। बट अगर छः से नौ महीने के बच्चे के अंदर आपको पेरेंट्स डॉक्टर के पास ये कंप्लेन लेके आते हैं कि बच्चा काफ़ी फंसी है, ये बच्चा जल्दी से खुश ही नहीं होता, ये बच्चा सारा दिन इरीटेट ही रहता है, अगर इसके किसी भी थोड़े बहुत पैटर्न के अंदर थोड़ा बहुत भी चेंज कर दिया जाए तो काफ़ी ज़्यादा फंसी हो जाता है, तो ये सब इंडिकेट करता है कि बच्चे को बिहेवियर डिसऑर्डर हो सकता है। थर्ड, जैसे कि हम देखते हैं कि ऑटिज्म के अंदर लैंग्वेज के माइलस्टोन जो होते हैं उनके ऊपर इम्पैक्ट आता है। हम देखते हैं कि थ्री टू सिक्स मंथ के बच्चे के अंदर जैसे जैसे लैंग्वेज का इंटरेक्शन स्टार्ट होता है तो बच्चे अपनी लैंग्वेज के साथ एक्सपेरिमेंट करने लग जाता है। बच्चे डिफरेंट डिफरेंट तरह की टोन डेवलप करता है, डिफरेंट डिफरेंट तरह की क्राई डिफरेंट करता है। माँ ये समझ जाती है कि मेरा बच्चा अभी भूख की वजह से रो रहा है या बच्चे को और कोई प्रॉब्लम है, क्योंकि बच्चे की जो क्राई की क्वालिटी होती है, जो उसका जो कंटेंट होते हैं वो भी चेंज हो जाते हैं विद द टाइम के साथ में। तो अगर बच्चे के अंदर मोनोटोनस क्राई है, बच्चा हमेशा फंसी रहता है, बच्चे के अंदर लैंग्वेज के कोई माइलस्टोन जैसे कि बैबलिंग है, मामा, बाबा, दादा, अगर नाइन मंथ की एज में बच्चे के अंदर इस तरह के माइलस्टोन नहीं आ रहे हैं, बच्चे अपने फेशियल एक्सप्रेशन के अंदर डिफरेंट तरह के एक्सपेरिमेंट नहीं कर रहे हैं, तो आपको अपने डॉक्टर से इस पर डिस्कस करना चाहिए। एक बारह महीने का बच्चा जो होता है वो अपने इमोशंस को पेरेंट्स के साथ में शेयर करता है। क्या बच्चा आपका बाय बाय करता है कि नहीं करता है, बच्चा किसी चीज़ को पॉइंट आउट करता है नहीं करता है, जब आप उसके साथ हंस रहे होते हैं तो बच्चा उसको एंजॉय करता है नहीं करता है, बच्चा आपके साथ में पीकाबू गेम गेम खेलता है कि नहीं खेलता है, जिसको हम बोलते हैं छुपन छुपाई का गेम खेलता है नहीं खेलता है। ये सभी अर्ली इंडिकेशन या क्लू है जिसमें आप ये पता कर सकते हैं कि बच्चा सोशली इंगेज होने की कोशिश कर रहा है नहीं कर रहा है। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ सोशल इंटरेक्शन के अंदर आती है रेसिप्रोकल सोशल इंटरेक्शन। मैं आपसे कुछ बात कर रहा हूँ, आप उसका कोई जवाब दे रहे हैं। ये जवाब देने का तरीका दो तरह से हो सकता है, वर्बल हो सकता है, नॉन वर्बल हो सकता है।
हम लोग फेस रीड कर लेते हैं ना कि सामने वाला गुस्से में है कि नहीं, बच्चे हमसे ज़्यादा अच्छी तरह से फेस रीड कर लेते हैं। तो अगर आप स्माइल करें तो बच्चा रेसिप्रोकेट में स्माइल कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर आप उसके साथ गाना गा रहे हैं तो बच्चा उसके साथ में एक रिदमिक सॉन्ग में चाह रहा है, चाहे वो मीनिंगफुल ना हो बट बच्चा उस रिदम को, उस टोन को रिकॉग्नाइज कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। इसके बाद में एक 12 महीने के बच्चे से हम एक्सपेक्ट करते हैं कि जब आप उसको उसके नाम से बुलाएं तो बच्चा उसको रिस्पॉन्स करना नहीं कर रहा है। ऑटिज्म के बच्चों में देखा गया कि पेरेंट्स की अक्सर ये कंप्लेन रहती है कि हमें ऐसा लगता है कि जैसे हमारे बच्चे को प्रॉपरली सुनता ही नहीं है, क्योंकि वो बच्चों का जो सुनने का जो सिस्टम होता है वो इतना मैच्योर ही नहीं हो पाता कि वो उसको इंटरसेप्ट कर सके, उसके हिसाब से वो रिस्पॉन्ड कर सके। तो पेरेंट्स का ये कंसर्न होना कि बारह महीने के बच्चे अपने नाम के ऊपर रिस्पॉन्स नहीं कर रहा, काफ़ी सीरियस इशू हो सकता है। एक इसके बाद में सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो ऑटिज्म के अंदर आती है, ऑटिज्म के बच्चे काफ़ी फिक्सिंग होते हैं, मतलब उनका एक फिक्स पैटर्न होता है, फिक्स पैटर्न ऑफ बिहेवियर होते हैं, एक ही तरह के रिपीटेटिव साउंड, जैसे को हम बोलते हैं इकोलेलिया, एक ही तरह के साउंड दिन भर एक ही तरह के पैटर्न को फॉलो करते रहेंगे, या बारी बारी अपने फेस के आगे ऐसे ऐसे फिंगर को घुमाते रहेंगे, या फिंगर इस तरह से पॉइंटिंग करते हैं, बट वो ज़्यादा मीनिंगफुल नहीं होगा और बहुत ज़्यादा बार करेंगे, मतलब एक तरह का फिक्स पैटर्न होगा। अगर आप उसको उस तरह के पैटर्न को रोकने की कोशिश करें तो बच्चे काफ़ी जल्दी फंसी हो जाते हैं और काफ़ी इरिटेट हो जाते हैं। ऑटिज्म के बच्चे एक फिक्स तरह के पैटर्न के अंदर मूव करते हैं, जो कि एबनॉर्मल होता है, जो कि एक्सेसिव होता है। अगर आप उसको कुछ खेलने को देंगे तो वो किसी खिलौने के पर्टिकुलर पार्ट से खेलेंगे, ना कि पूरे खिलौने से खेलेंगे। उनका पर्टिकुलर टाइप का इंटरेस्ट इंटरेस्ट होगा, उस इंटरेस्ट के अलावा वो बाकी चीज़ों के अंदर इतना इंटरेस्ट शो नहीं करेंगे। तो उससे आप ये डिटेक्ट कर सकते हैं कि मेरे बच्चे का कोई फिक्स पैटर्न तो नहीं है। ऑटिज्म का एक क्लासिकल फीचर होता है कि बच्चों के अंदर एक रिपीटेटिव और एबनॉर्मल पैटर्न ऑफ बिहेवियर होता है, जो कि लैंग्वेज के अंदर भी हो सकता है या फिजिकली भी हो सकता है, जिसके अंदर जैसे हमने कहा बच्चे एक डिफरेंट तरह के पैटर्न कर सकते हैं, टैपिंग कर सकते हैं, डिफरेंट तरह की वेविंग कर सकते हैं, या डिफरेंट तरह के जो इंस्ट्रूमेंट हो उसके साथ में एक फिक्स पैटर्न के अंदर खेलेंगे, और जब भी आप उनका पैटर्न डिस्टर्ब करने की कोशिश करेंगे तो बच्चे काफ़ी फंसी हो जाएंगे। इसके बाद में जो लैंग्वेज के माइलस्टोन आते हैं, जैसे कि बारह महीने के बच्चे से उम्मीद करते हैं हम कि वो घर में जो अपनी मम्मी है, पापा, उसको मामा, दादा मीनिंगफुल वे में कहे। मीनिंगफुल वे से हमारा मतलब है कि मम्मी को मामा कहे, फादर को दादा कहे, तो इस तरह के वर्ड वो यूज कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ट्वेल्व टू फिफ्टी मंथ के बच्चे के अंदर एक सिंगल वर्ड का हम उम्मीद करते हैं कि बच्चे को वोकैबुलरी में कुछ वर्ड डेवलप हो जाए, और ट्वेंटी फोर मंथ के अंदर हम उम्मीद करते हैं कि बच्चे के अंदर एटलीस्ट टू वर्ड का जो सेंटेंस है वो बच्चा बोल सके। ऑटिज्म का अर्ली डायग्नोसिस बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम अर्ली स्टेज के अंदर ऑटिज्म को डायग्नोस नहीं कर पाते तो बच्चे के लैंग्वेज डेवलपमेंट के अंदर, बच्चे के कॉग्निटिव डेवलपमेंट के ऊपर इसका गहरा इम्पैक्ट पड़ सकता है। आपने देखना है कि मेरा जो बच्चा नौ से बारह महीने का है उसको मैं कोई चीज़ इमिटेट करने को कहूँ तो बच्चा उसको सिमिलर वे में करता ही नहीं करता। जैसे हम बच्चे को बोलते हैं बेबी बाय बाय बोलो, बेबी स्माइल करो, तो बच्चा उसको किस ढंग से रेसिप्रोकेट करता है। रेसिप्रोकेट बिहेवियर जो है, इंसान का इंसान को देख के बिहेवियर सीखना, ये बहुत महत्वपूर्ण है। ह्यूमंस का लैंग्वेज लैंग्वेज डेवलपमेंट देख लीजिए, बच्चे का एक दूसरे से फेशियल एक्सप्रेशन देख लीजिए, हम बहुत चीज़ें एक दूसरे को देख के सीखते हैं। ऑटिज्म के बच्चों में ये माइलस्टोन काफ़ी लेकिंग होता है। इसके बाद ऑटिज्म के बच्चे जो होते हैं पॉइंटिंग नहीं करते, यानी कि उनको कोई चीज़ चाहिए तो वो अपना फिंगर से उसको इंडिकेट नहीं करेंगे कि मुझे ये चीज़ चाहिए कि नहीं चाहिए। वो अपना इमोशन या जॉयफुल एक्सप्रेशन करने में उनको दिक्कत आती है, वो अपने इमोशन को एक्सप्रेस नहीं कर पाते। इसलिए देखा गया है कि ऑटिज्म के बच्चे अधिकतर टाइम में फंसी रहते हैं, इरिटेट रहते हैं, वो फिक्सेड से हो जाते हैं। हमने देखा है कि कई तरह के बच्चे आते हैं, अगर उनको आप कुछ कह दो तो वो जाके अपनी मदर के साथ में, उनके साथ में टेम्पर टेंट्रम करने लग जाते हैं, उनको गुस्सा दिखाने लग जाते हैं। उनका एक फिक्स पैटर्न होता है, अगर उनको कुछ भी कहो तो वो वापस अपनी मदर के पास ही जाते हैं। मतलब वो एक फिक्स चैनल के अंदर अपनी मूवमेंट को रखते हैं। उससे बाद अगर आप कुछ करते हैं, चाहे वो उनकी लैंग्वेज के ऊपर हो, चाहे उनके बिहेवियर के ऊपर हो, वो काफ़ी अनकंफर्टेबल महसूस करते हैं। तो कैरी होम मैसेज ये है कि ऑटिज्म का अर्ली डायग्नोसिस बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑटिज्म के अंदर लैंग्वेज के माइलस्टोन है वो काफ़ी डिले हो सकते हैं। ऑटिज्म के अंदर रेसिप्रोकेट ह्यूमन बिहेवियर है उसके ऊपर इंपैक्ट पड़ता है। आई टू eye contact जो होता है वो काफ़ी पुअर होता है इन तरह के बच्चों का। और इसके बाद में उनका जो होता है कि शेयरिंग अपनी इमोशन करना, उसमें वो डिले होते हैं। ऑटिज्म अगर आपके बच्चों को इनमें से कोई सिम्टम है तो अपने पीडियाट्रिशियन या डेवलपमेंटल न्यूरोलॉजिस्ट से जरूर संपर्क कीजिए, क्योंकि ऑटिज्म का अर्ली डायग्नोसिस काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। इससे रिलेटेड अगर आपके कोई भी सवाल है तो आप हमें ईमेल पे या यूट्यूब पे हमारे लिंक के साथ में पूछ सकते हैं। Thank you.